मनिपूर के सभी लोगों को डेर सारी बदाई कोरोना के चलते इस बार दो साल बाद संग्राई फेस्टिवल का आयोजन हुआ मुझे खुशी है कि आयोजन पहले से और भी अधिक भव्यस्वरूप में सामने आया ये मनिपूर के लोगों की स्पिरीट और जज़बे को दिखाता है विशेश रूप से मनिपूर सरकार ने जिस तरह से एक व्यापवग विजन के साथ इसका आयोजन किया वो वाकई सरानिय है मैं मुक्ष मंत्री एन बिरेंसी जी और पूरी सरकार की इसके लिए सराना करता हूँ साथियों मनिपूर इतने प्राकृतिक संदर्य सांस्कृतिक सम्रद्धी और विविदता से भरा राज्य है कि हर कोई यहाँ एक बार जरूर आना चाहता है जैसे अलग-अलग मनिया एक सुत्र में एक सुंदर माला बनाती है मनिपूर भी वैसा ही है इसलिए मनिपूर में हमें मीनी इंडिया के दर्शन होते हैं आज अमरित काल में हमारा देश एक भारत स्विष्ट भारत की भावना के साथ बढ़ रहा है ऐसे में फेस्टिवल अफवननेस इस थीम पर संगाई फेस्टिवल का सफल आयोजन भविष्ट के लिए हमें और उर्जा देगा नई प्रिनना देगा संगाई मनिपूर का स्टेट एनिमल तो है ही साथ ही भारत की आस्था और मान्यताओं में भी इसका विशे स्थान रहा है इसलिए संगाई फेस्टिवल भारत की जैविक विविदता को सेलिपरेट करने का एक उत्तम फेस्टिवल भी है ये प्रकृति के साथ भारत के सांस्कृतिक और अध्यात्मिक समंदों को भी सेलिपरेट करता है और साथ ही ये फेस्टिवल सस्ट्रेनेबल लाइफ्टाइल के लिए जरूरी सामाजिक संवेद्ना की प्रेणा भी देता है जब हम प्रकृति को जीव जंतु और पैड़ पोधों को भी अपने परवों और उल्लासों का हिस्सा बनाते हैं तो को एक्जिस्टन्स हमारे जीवन का सहज अंग बन जाता है भाई और भेनों मुझे बताया गया है कि फेस्टिवल अब वन्रेस की भावना को विस्तार देते हुए इस बार संगाई फेस्टिवल केवल राजधानी नहीं बलकि पूरे राज्य में आविजित हुआ तक करीब 14 लोकेशन पर इस पर्व के अलग अलग रंग दिखाई दिये यह एक बहुत सरानिय पहल है रहे है जब हम ऐसे आयोजनों को जादा से जादा लोगों के साथ जोडते हैं तभी इसका पूरा पोटेंशल सामने आता है साथियों हमारे देश में पर्वों उत्सवों और मेलों की सदियों पुरानी परंपरा है इनके जरिये हमारी संस्कृती तो संबुर्द होती ही है साथ ही लोकल एकोनामी को भी भावर ताकत मिलती है संगाई फेस्टिवल जैसे आयोजन निवेशकों को उद्योकों को भी आकरशित करते हैं मुझे पूरा विश्वास है ये फेस्टिवल भविश्य मैं भी ऐसे ही उल्लास और राज के विकास का एक ससक्त माध्यम बनेगा इसी भावना के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद